नमस्कार, आप देख रहे हैं H B N news. समस्तीपुर जिले में महादलित बस्ती के लोगों को सड़क, पानी और रोजगार नहीं मिलने के कारण उन लोगों ने कहा है कि आने वाले चुनाव में वोट बहिष्कार करेंगे और साथ ही लॉकडाउन के बाद धरना प्रदर्शन भी करेंगे। समस्तीपुर जिले के सरायरंजन प्रखंड के रायपुर बुजुर्ग वार्ड अठारह जो महादलित मोहल्ले है, जहां सरकार के तमाम विकास के दावे की पोल खोलती है। मोहल्ले काफी घनी आबादी वाला है। मोहल्ले वालों के द्वारा प्रयास करने के बाद भी संपर्क सड़क या गली नली योजना के तहत सड़क नहीं बना, जिससे बरसात के दिनों में लोगों को काफी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है।
और ये पूरी तरह से पानी है, कीचड़ है, लोगों को आने जाने में काफ़ी कठिनाई होती है।
ना ही नल जल योजना का पानी मिलता है और ना ही मजदूर को काम मिल रहा है, जिससे लोगों में भुखमरी की हालत उत्पन्न हो गई है।
आप देख सकते हैं जितने भी लोग हैं इस तमाम।
तमाम चीजों को देखते हुए यहाँ के लोगों ने आने वाले चुनाव में वोट बहिष्कार करेंगे और कोरोना के बाद भूख हड़ताल और धरना प्रदर्शन करेंगे। Bureau report, H B N news.
और आप देख रहे हैं H B N news. मैं इस वक्त समस्तीपुर जिले के सरायरंजन प्रखंड में हूं और गांव है रायपुर बुजुर्ग, वार्ड नंबर अठारह, जो दलित बस्ती है।
रायपुर बुजुर्ग।
और दलित बस्ती में जहां पर मैं हूं, सरकार जिन्होंने सड़क, पानी, बिजली ये सब पे ज़्यादा जोर दिया, ज़्यादा खर्च भी किया है सरकार, लेकिन वो जो खर्च है सड़क पे क्या आ, सरकार का सार्थक है या नहीं है। सरकार ने महादलित बस्ती के लिए संपर्क सड़क योजना बनाया था, लागू किया था, जिसमें हर एक महादलित टोले में, बस्ती में संपर्क सड़क बनाना था। लेकिन सरकार का जो योजना है बिल्कुल फेल दिखाई दे रहा है। इसलिए कि मैं जहां अभी हूं, आप देख सकते हैं कि ये दलित बस्ती में जाने का मुख्य सड़क है और ये पूरी तरह से पानी है, कीचड़ है, लोगों को आने जाने में काफ़ी कठिनाई होती है। आप देख हो चुका है। आइए, पानी का जो समस्या इन लोगों का है, क्यों है, क्यों समस्या है, वो हम आपको दिखाते हैं कि यहाँ पे देखिए आप, ये ये चीज़ एक बड़ा ही रोचक चीज़ आप यहाँ पे देखेंगे। ये देखिए, ये ये चापाकल है और ठीक इसके बगल में ये नल जल योजना के माध्यम से ये आप देख रहे हैं कि ये टोटी यहाँ पे खड़ा है, पाइप खड़ा है। एक तरफ नल जल योजना, एक तरफ ये चापाकल जो यहाँ के ग्रामीणों ने गड़वाया है उनसे। और ये देखिए, ये पूरी तरह से ये सूखा हुआ है, इसमें पानी नहीं आ रहा है। और उसके बाद ये देखिए, आइए सरकार का योजना है, इसमें भी पानी नहीं आ रहा। कुछ क्या हुआ, ये आप जो ये टोकरी रखे हुए हैं, क्यों रखे हुए हैं?
सर पेट भरने के लिए रखे हुए हैं।
टोकरी से पेट भरेगा?
जी सर, मजदूरी करेंगे तभी ना आप लोग दीजिएगा हम लोग को पैसा, मजदूरी जो कमा कर खाएंगे, खरीद कर खाएंगे।
अच्छा, हाँ।
दुनिया में तो लोग कोरोना से मर रहा है, लेकिन हम लोग को तो मोहल्ला में माता है तो उनको कृपा से कोरोना से तो नहीं मरेंगे, लेकिन भूख और पानी के लिए तो जरूर मर जाएंगे, खाना पानी के कारण।
हाँ। हाँ। हाँ, अच्छा,
हाँ, ना हम लोग को अभी तक एक बूंद पानी का कोई व्यवस्था है, ना कोई खाना का व्यवस्था है, ना कोई काम रोजगार का व्यवस्था है, तो क्या करके जिएंगे हम लोग।
हाँ, कौन खाना? अच्छा,
मैं उच्च अधिकारी से कहना चाहूँगा, जो आप आके खुद देखिए हमारे क्या परेशानी है। रास्ता चलना मुश्किल है, हमारे माँ बहन मिट्टी में गिर जाती हैं, पानी में फिसल के गिर जाती हैं। और हम क्या बोले, हमने तो बार बार उच्च अधिकारी तक आवेदन दे चुके हैं, आग्रह कर चुके हैं, लेकिन फिर भी अभी तक कोई सुनवाई नहीं हुई है और हम लोग जस के तस जीवन व्यतीत कर रहे हैं।
आप जिन लोगों से मिले हैं उन लोगों का कहना क्या है?
उन लोगों का कहना है जो भूमि अधिग्रहण, वो तो रुकिए ना, अरे वो लिए हैं, जो अगर हमारी जो समस्याएं जो दूर नहीं होगी तो मैं करीब करीब चार बार पंद्रह, अठारह, उन्नीस, बीस तक वोट का बहिष्कार करेंगे।
आओ रामप्रीत, रोड नहीं तो वोट नहीं, कोई भी वोट मांगे तो आवे नहीं।